नमस्ते दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त भगवती प्रसाद पुरोहित एडवोकेट और आज के वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कि पिता से प्राप्त संपत्ति बेटियों की मृत्यु बाद किसे मिलेगी। देखिए दोस्तों, आज का वीडियो जो है काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो है, क्योंकि आज हम हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 14, 15 और 16 के बारे में चर्चा करने वाले हैं। आज के वीडियो में हम यह चर्चा करेंगे कि अगर किसी पिता से किसी पुत्री को कोई संपत्ति प्राप्त होती है और उस पुत्री की अगर मृत्यु हो जाती है तो ऐसी स्थिति में उसकी मृत्यु के बाद वह संपत्ति किन लोगों को प्राप्त होगी। ठीक है, तो आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए और इस वीडियो को फटाफट लाइक कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से आपको मिलती है सरल आसान भाषा में कानून की नई नई जानकारी। तो आइए वीडियो को शुरू कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, यहाँ पर यह एक ज़मीन है, ठीक है, और यह ज़मीन जो है यह इस व्यक्ति के नाम पर है। इस व्यक्ति के यह एक पुत्र है, यह एक मृत पुत्र है, यह इसकी पत्नी है, ठीक है, और यह एक मृत पुत्री है और यह पुत्री है, ठीक है, जो कि जीवित है, ठीक है, और इस मृत पुत्री के यह एक पुत्र है और यह एक पुत्री है। अब क्या होता है कि इस व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है और ऐसी स्थिति में इसके नाम पर जो यह संपत्ति है यह इस पुत्र के नाम पर और इस पत्नी के नाम पर और इस मृत पुत्री के पुत्र पुत्री के नाम पर, ठीक है, और इस पुत्री के नाम पर दर्ज हो जाती है। अब क्या होता है, अगर इस पुत्री के नाम पर यह संपत्ति दर्ज हुई है, ठीक है, लेकिन आगे जाकर भविष्य में इस पुत्री की भी मृत्यु हो जाती है, तो ऐसी स्थिति में इसके हिस्से की जो संपत्ति है, इस ज़मीन में से इसके हिस्से की जो संपत्ति है वह किसे प्राप्त होगी। तो देखिए, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम जो है उसके अनुसार इस महिला को जो संपत्ति प्राप्त हुई थी, अगर इसके कोई पुत्र पुत्री है, ठीक है, या पति है, तो उसको यह संपत्ति प्राप्त होगी। लेकिन अगर इस पुत्री के कोई भी पुत्र पुत्री या इसका पति जीवित नहीं है, जब इसकी मृत्यु होती है उस समय इसके कोई पुत्र पुत्री नहीं है और इसका कोई पति भी नहीं है, तो ऐसी स्थिति में इस संपत्ति में से जो हिस्सा इस महिला का है वह हिस्सा किसे प्राप्त होगा। तो देखिए, हिंदू उत्तराधिकार अधिनियम की धारा 15 जो है वह यह कहती है कि अगर किसी भी महिला को कोई संपत्ति अगर उसके पिता की ओर से प्राप्त हुई है और उसके अगर कोई पुत्र पुत्री या पति नहीं है, ठीक है, पुत्र पुत्री या पति नहीं है, तो ऐसी स्थिति में वह संपत्ति पिता के वारिसों को प्राप्त होगी। किसको प्राप्त होगी? पिता के वारिसों को प्राप्त होगी। अर्थात किसको होगी? अगर इस महिला की मृत्यु हो गई है, ठीक है, अब पिता के वारिस कौन है, तो ऐसी स्थिति में वह संपत्ति जो रहेगी इस जमीन में जो हिस्सा इस महिला का है वह हिस्सा किसे प्राप्त होगा? वह हिस्सा इसके पुत्र को, किसके पुत्र को? इसके पिता के पुत्र को, अर्थात इस महिला के भाई को प्राप्त होगा, ठीक है। इसके बाद में इस महिला के पिता के वारिस में और कौन है, तो इसके पिता के वारिस में अगर इस मृत भाई के कोई पुत्र पुत्री है तो उनको भी प्राप्त होगा, ठीक है। अगर इस महिला के पिता के वारिस में इसकी पत्नी है, इस पिता की पत्नी अर्थात इस महिला की माँ है, तो इसको भी प्राप्त होगा। और अगर इस पुत्री के अलावा और भी कोई पुत्री इसके पिता की है, ठीक है, अर्थात इसकी कोई अन्य बहन है, तो उसको भी प्राप्त होगा। अगर कोई इस पुत्री के पिता, इस महिला के पिता की यह अगर कोई मृत पुत्री है, ठीक है, अर्थात इसकी मृत कोई बहन है, तो उसके पुत्र पुत्रियों को भी इसमें से हिस्सा प्राप्त हो सकता है। तो हम संक्षिप्त में यह समझ सकते हैं कि अगर किसी महिला को कोई संपत्ति उसके पिता की तरफ से प्राप्त हुई है तो उस महिला के पुत्र पुत्री या उसके पति के जीवित न होने की स्थिति में, ठीक है, या उसके पुत्र पुत्री नहीं होने की स्थिति में वह संपत्ति जो है वो वापस से उसके पिता की ओर चली जाएगी, अर्थात उसके पिता के वारिसों को ही प्राप्त होगी। अब इस प्रकार की संपत्ति प्राप्त करने के लिए आपको क्या कार्रवाई करनी पड़ेगी? तो देखिए, इस व्यक्ति की जैसे ही मृत्यु हुई, ठीक है, तो इसके स्थान पर इस जमीन के सरकारी कागज में इस व्यक्ति का नाम, इस व्यक्ति के वारिसों का नाम या और इस महिला का नाम, इस महिला के वारिसों का नाम और इस महिला का नाम दर्ज हो जाता है, ठीक है। लेकिन जब इस महिला की मृत्यु होती है और इसके कोई वारिस नहीं है तो ऐसी स्थिति में यह व्यक्ति, ठीक है, यह व्यक्ति या यह महिला या फिर ये वारिस जो है, ठीक है, ये वारिस जो है ये इस ज़मीन पर अपना नामांतरण करवाने के लिए लोक सेवा गारंटी केंद्र में आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अब नामांतरण की प्रक्रिया क्या रहती है? तो देखिए, नामांतरण की प्रक्रिया ये रहती है कि इस महिला का मृत्यु प्रमाण पत्र लेना पड़ेगा, ग्राम पंचायत से सजरा फॉर्म लेना पड़ेगा, जिसमें कि यह आएगा कि इसके वारिस कौन कौन है सजरा फॉर्म में, ठीक है। उसके बाद में आवेदन तैयार करने के बाद में जो भी व्यक्ति इनमें से है वह व्यक्ति जो है लोक सेवा गारंटी में आवेदन देगा, ठीक है। इस जमीन के सरकारी कागज भी निकालने पड़ेंगे, खसरा विवरण भी निकालना पड़ेगा और उन सभी कागज के साथ में लोक सेवा गारंटी में आवेदन लगेगा, ठीक है। लोक सेवा गारंटी से वह आवेदन कहाँ जाएगा? तहसीलदार महोदय के समक्ष जाएगा। तहसीलदार महोदय के द्वारा पंद्रह दिन की विज्ञप्ति जारी की जाएगी। पंद्रह दिन में अगर किसी प्रकार की कोई आपत्ति आती है कि हाँ इसके अन्य कोई वारिस भी है, अगर कोई वारिस उपस्थित नहीं होता है तो ऐसी स्थिति में तहसीलदार महोदय के द्वारा क्या किया जाएगा, पटवारी महोदय से वारिसान की रिपोर्ट ली जाएगी कि इस महिला के कौन कौन वारिस है, ठीक है। अब वारिस की रिपोर्ट जो है तहसीलदार महोदय के समक्ष पहुंच जाती है और उस रिपोर्ट में यह आ जाता है कि हाँ वास्तव में इस महिला के कोई पुत्र पुत्री नहीं है और इसके वारिस में यह व्यक्ति और यह महिला और इस महिला के पुत्र पुत्री है। तो ऐसी स्थिति में इस जमीन के सरकारी कागज में इस महिला का नाम हटाकर जो पटवारी रिपोर्ट आई है वारिसान की और ग्राम पंचायत ने जो सजरा फॉर्म दिया है उसके अनुसार नामांतरण कर दिया जाएगा। तो मैं विश्वास रखता हूं कि आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कर दीजिए। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।